हेलो फ्रेंड्स फेलकम में यूटुब चैनल गनपन पर नॉइज तो दोस्तो आज हम देखने वाले हैं SBI के एक क्लोबल इंटरनेशनल डेविट कार्ड के बारे में दोस्तो यह debit card जो हमें 3 variant पे मिलता है पहला रुपे, visa and mastercard matter नहीं करता आप किस variant पे लेते हैं अपना debit card क्योंकि इन 3 नों के ही जो fees and charges हैं और benefit and features हैं वो same हैं तो श्टार्ट करते हैं अपने debit card की withdraw limit से अगर आप ATM से पैसे निकालते हैं तो उसमें आप 100 रुपे से लेकर 40,000 रुपे तक पैसे को विड्रो कर सकते हैं और अगर आप ओनलाइन शॉपिंग करते हैं या POS मशीन से शॉपिंग करते हैं उसमें आप 75,000 तक पैसो को विड्रो कर सकते हैं बोले तो शॉपिंग कर सकते हैं और अगर आप UPI का यूज करते हैं तो आप 1,00,00 रुपे तक ट्रांसफर कर सकते हैं एक दिन में चाहे वो person to person हो या person to merchant हो याद रखेगा 1,00,00 रुपे जो है पर day की limit भी है और पर month की limit भी है UPI में दोस्तो एक चीज में आपकी अभी clear कर देता हूँ अगर आप अपने debit card का use करके नया UPI बनाया है या मान लीजे आपने नया pin बनाया है या mobile number चेंज किया है या phone चेंज किया है तो इस case में आप मात 5,000 रुपे तक ही transfer कर सकते हैं अगले 24 गंटे तक 24 गंटे बीतन जो भी amount transfer करना चाहते हैं वो आप transfer कर सकते हैं in case of UPI इस debit card में जो है एक खास facility भी दी जाती है जो कि है NFC बोले तो contact less shopping बोले तो आप अपने card को ऊपर से attach करके बिना pin डाले 5,000 रुपे तक की shopping कर सकते हैं और ये shopping आप दिन में मातर 5 time use कर सकते हैं बोले तो 5 बार ही आप ऐ कर सकते हैं इससे जादा नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं fees and charges की और उसके बाद हम बात करेंगे आपके फायदे की बोले तो अगर आप इस debit card को लेते हैं तो उस पे आपको कौन-कौन से rewards मिलेंगे और किस तरीके से आपको cashback मिलेंगे तो सबसे पहले हम आपका issue charge बोले तो जब आपको debit card दिया जाता है bank की तरफ से तब issue करते समय कितने charges लगते हैं इसमें जो है issue करते समय कोई भी charges नहीं लगते हैं आपको card जो है free में issue किया जाता है बोले तो जीरो चार्ज पे तो अब आजाता है आपका annual maintenance charge बोले तो अगर आप पूरे साल इस card को use करते हैं तो उसके उपर bank जो आपसे कितना charge करता है अगर आप पूरे साल इस card को use करते हैं तो bank आपसे बस 125 plus GST लेता है बोले तो आपसे 147 रुपीज ही इस debit card के charge लगते हैं एन्वल मेंडेने चार्ज तो तीसरा आ जाता है आपका debit card replacement तो गलती से अगर आप अपने card को जला देते हैं तोड़ देते हैं खो देते हैं या किसी कुट्टे को खिला देते हैं तो उस case में आपको जो है नया debit card लेने के लिए 300 plus GST पे करना पड़ेगा तो दोस्तो अब बात कर लेते हैं rewards की जो SBI के पुराने customer हैं उनको तो पता होगा बड़ जो SBI के नई customer हैं उनको नहीं पता होगा कि अगर आप अपने debit card का use करके spend करते हैं तो उसके उपर आपको कुछ rewards point मिलते हैं जिसका use करके आप mobile रिचार्ज कर सकते हैं शॉपिंग कर सकते हैं अगर आप इस debit card का use करके खर्चा करते हैं जैसे कि अगर मान लिजए आप पेटरोल पंप में अपने debit card का use करके पेटरोल भरा लिया या Amazon पे debit card का use करके शॉपिंग कर ली तो हर 100 रुपीज पे आपको एक rewards point मिलता है और ये एक reward point जो है आपका 25 पैसे के equal होता है और बोले तो 25 पैसे के equal रहता है अगर इस debit card को लेने के एक महीने के अंदर अंदर आप 3 transaction कर लेते हैं debit card से तो आपको 200 reward point जो है मिल जाएंगे और अगर आप अपने debit card का अपने birthday वाले दिन use करते हैं बोले तो आपके जनम दिन वाले दिन तब उस time पे आपको जो भी spend करेंगे उसके उपर double आपको rewards point मिलेंगे जैसे कि अगर आपने birthday वाले दिन 100 रुपे का खर्चा किया तो उसके उपर आपको 2 rewards point मिलेंगे और अगर normal days में देखा जाए तो अगर आप 100 रुपे का खर्चा करते हैं तो उसके उपर एक ही reward point मिलेगा अगर आप अपने debit card का use करते हैं तभी आपको rewards point मिलेंगे अगर आप अपने debit card का use नहीं करते हैं बोले तो अगर आप UPI करते हैं तो UPI के उपर कोई भी rewards point नहीं दिया जाता है SBI के तरफ से तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि अगर आपको reward पहुंच चाहिए तो आपको अपने debit card का use करना होगा तो दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो like and subscribe करें और मिलते हैं अपनी next वीडियो में तब तक के लिए thank you for watching